हेलो दोस्तों, तो कैसे हम बात करने वाले हैं class eighth exam marking scheme. Class eighth में आपके किस चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, कितने क्वेश्चन आएंगे और वो चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है, हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। उसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि उस चैप्टर की इंपॉर्टेंस कितनी है आपके आने वाले चैप्टर में। तो स्टार्ट करते हैं कि टोटल कितने क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और उसके साथ साथ किस टाइप के को आपको क्वेश्चन ज़्यादा मिलेंगे। तो पहली चीज़, आपको टोटल थर्टी क्वेश्चंस मिलेंगे, जिसमें से सिक्स क्वेश्चन होंगे आपके वेरी शॉर्ट आंसर, सिक्स होंगे आपके शॉर्ट आंसर और टेन होंगे short answer second type and eight होंगे लॉन्ग आंसर वाले। तो इस तरीके से आपके टोटल थर्टी क्वेश्चन होंगे और एट्टी मार्क्स का आपका ये एग्ज़ाम होगा। उसके बाद हम बात करते हैं चैप्टर वाइज कि किस चैप्टर से कितना आने वाला है। तो बात करते हैं पहले चैप्टर से, जो है linear equation in one variable. उससे आपको एट मार्क्स का टोटल मिलेगा, जिसमें आपको थ्री क्वेश्चंस मिल जाएंगे। एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन लॉन्ग आंसर होगा, एक क्वेश्चन शॉर्ट आंसर होगा सेकंड टाइप जो थ्री मार्क्स का होगा, और इसमें एक वेरी शॉर्ट आंसर होगा। और linear equation in one variable आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको क्लास, क्लास नाइन पे ये मिलने वाला है। तो इस चैप्टर को अच्छे से कर लेना, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, एग्जाम में भी एट मार्क्स का आएगा और आगे चल के भी बहुत काम आएगा, तो ज़रूर इस चैप्टर को कर लेना। उसके बाद हम बात करते हैं स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट की। इससे भी एट मार्क्स का आएगा आपका, एक क्वेश्चन आएगा आपका शॉर्ट आंसर थ्री मार्क्स का और दो क्वेश्चन आएंगे आपके शॉर्ट आंसर टू टू मार्क्स के, यानी कि फोर मार्क्स के हो गए, और एक क्वेश्चन आएगा आपका वन मार्क्स का। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर कर लेना। भले ही नाइन्थ क्लास में आपको ये नहीं मिलेगा, आगे नहीं मिलेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट है, कर लेना इसको अच्छे से। फिर आता है कंपेयरिंग क्वांटिटीज़, जो कि आपको एट मार्क्स का मिल जाता है, और इसमें भी एक क्वेश्चन आएगा लॉन्ग का, एक क्वेश्चन आएगा शॉर्ट का और एक क्वेश्चन आएगा वेरी शॉर्ट का। तो ये भी इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है आपके क्लास नाइन्थ के लिए, लेकिन एट मार्क्स का आएगा तो आपको करना तो पड़ेगा ही, तो इस चैप्टर को ज़रूर कर लेना। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर जो है अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, जो आपको इलेवन मार्क्स का मिलेगा। चार क्वेश्चन मिलेंगे इसके, एक लॉन्ग मिलेगा, दो शॉर्ट मिलेंगे और एक वेरी शॉर्ट मिलेगा। और ये चैप्टर खासकर ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इस चैप्टर से क्लास नाइन्थ में आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। क्लास नाइन्थ में जब आप, आप आओगे तो आपको वहाँ पर अलजेब्रा मिलेगी और क्लास नाइन्थ में अलजेब्रा का सेक्शन ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होता है। तो ट्वेंटी फाइव मार्क्स के सिर्फ इस चैप्टर से आपको मिल जाएगा क्लास नाइन्थ में। तो इस चैप्टर को अवॉइड मत करना, अच्छे से पढ़ के चलो इस चैप्टर को, ठीक है। उसके, उसके बाद चैप्टर आएगा सॉलिड शेप्स। तो सॉलिड शेप्स आपका सिक्स मार्क्स का आएगा, one short, one short second type and one short, one very short question आएगा। इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं है, लेकिन आप करोगे जल्दी भी हो जाएगा, काफ-, काफ़ी ईजी चैप्टर है, तो टाइम भी कम लेगा और सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, आप ज़रूर कर लेना, भले ये इतना काम आपको नहीं आएगा आने वाले टाइम में।
तो ज़रूर कर लेना, सिक्स मार्क्स का इससे क्वेश्चन आता है। फिर आता है मेजरेशन, तो इसमें आपको टेन मार्क्स का आएगा और उसके साथ साथ आपको ये करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये आपको क्लास नाइन्थ में भी मिलेगा, तो क्लास नाइन्थ में ये आपको ज़रूर मिलेगा चैप्टर। तो इसमें आपको volume and area related questions मिलेंगे, ज़रूर कर लेना। एक क्वेश्चन तो पक्का आएगा ही आएगा लॉन्ग आंसर का, और दो, दो आएंगे आपके शॉर्ट आंसर के, वो भी थ्री थ्री मार्क्स के, तो ज़रूर अच्छे से कर लेना। उसके बाद आएगा आपका एक्सपोनेंट एंड पावर्स, तो ये आपको टेन मार्क्स का मिलेगा, तो इंपॉर्टेंट तो ये भी हो जाता है। उसके बाद आपको मिलेगा डायरेक्ट इनवर्स प्रोपोर्शन, ये भी सिक्स मार्क्स का आएगा आपके, टू क्वेश्चंस इसके आएंगे, तो इसको भी ज़रूर कर लेना, काफ़ी ईजी चैप्टर है तो आप आराम से कर पाओगे। फिर आता है फैक्टराइजेशन, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी अलजेब्रा में आता है, तो अलजेब्रा आपकी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए क्योंकि एग्जाम में इससे काफ़ी आपको मिल जाता है। तो अलजेब्रा आएगी आपकी सिक्स मार्क्स की और बाकी बाद में आपको आगे भी काम आएगी क्लास नाइन्थ में, तो ज़रूर कर लेना इसको अच्छे से। फिर आता है इंट्रोडक्शन टू ग्राफ्स, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भले ही फोर मार्क्स का आता है लेकिन क्लास नाइन्थ में आपको ग्राफ्स मिलने वाले हैं, स्टैटिस्टिक मिलने वाली है, तो ज़रूर कर लेना इसको अच्छे से ताकि आपको ये फोर मार्क्स भी मिल जाएँ और आगे क्लास नाइन्थ में ये काम भी आए। उसके बाद प्लेइंग विथ नंबर्स, इससे सिर्फ एक क्वेश्चन आएगा थ्री मार्क्स का, आप इसको कर लेंगे और आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे आपकी क्लास नाइन्थ में। और इसके बाद हम सैम्पल पेपर सॉल्व करने वाले हैं जो हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। इसमें था कि हमने कि किस चैप्टर से कितना आएगा वो हमने कवर कर लिया है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा या फिर TELEGRAM- ग्रुप में आप देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा। और इस तरीके से आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। अब क्वेश्चन का सैम्पल पेपर कैसा होगा उसके बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये थी आज की वीडियो, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो ताकि मैं इस पर वीडियो बना पाऊँ। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.